Hello everybody, welcome back to Kingdom of Learning. So this video I have made especially for those students who have cancelled their admission from Delhi University or those who have withdrawn their admission from Delhi University due to one or the other reason. So this video में हम discuss करने वाले हैं कि अगर आपने 31st December से पहले अपना admission कैंसल करवा दिया था या विट्रॉ करवा दिया था बट अभी तक आपको refund नहीं आया है तो अब आपको क्या करना है तो actually सबसे बहली बात यह है कि उसके लिए आपको किसी भी college या university में personally नहीं जाना है यो कि university नहीं मना किया है इस चीज़ के लिए कि कोई भी students जो है वो directly university में नहीं जाएंगे अपना refund वगेरा के लिए तो फिर आप सोच रहे होंगे कि हमारे पैसे कैसे वापिस आएंगे तो उसके लिए आपको मैं यहाँ पर कुछ email id शेयर कर रही हूँ आपने क्या करना है अपनी du के आपकी portal पे जाना है अपने वहाँ पर आपने जहाँ पर payments की थी पहले उस link पे वहाँ पर आपकी due payment id वहाँ पर आपको होगा this much amount is due कि अभी यह amount आपको du से वापिस लेना है तो उस पर आपने click करके फिर उस पे एक mail भेजनी है means आपने उसका एक screenshot ले लेना है जितना payment आपका due दिखा रहा है वहाँ पर तो कि आपने जितना भी pay किया होगा obviously उसमें से जो भी deduction होना है वो सब होके बाकी का तो आपका refund ही होना है लेकिन आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि यह refund सिर्फ उनी students का होगा जिनोंने admission process जो था 31st December तक cancel करा दिया था उसके बाद अगर कराया है तो means I can't say कि वो refund होगा या नहीं होगा वो आपको university वालों से ही पूछना चाहिए directly क्योंकि 31st तक तो उन्होंने खुद बोला था कि admission process जब तक चल रहा है अगर तब तक जो भी कोई उसको cancel करा देते हैं तो उनको refund मिल जाता है तो अब आपने क्या करना है उसका screenshot ले लेना है कि आपकी इतनी payment जो है वो डेली university के पास due है तो उसके बाद आपको जो mail id मैं यहाँ पर screenshot paste कर रही हूँ वहाँ पर आपको mail भेज देनी है means इसमें 2-3 mail id है तो आपने क्या करना है सब को भेज देनी है mail id means एक तो आपकी grievances वाली mail id है वह यहाँ पर आप देख सकते हैं एक UG admission वाली mail id है means ऐसे मुझे exact याग नहीं है but I'll paste the exact IDs over here और उसके बाद PG वालों के लिए एक अलग mail id है एक ICI bank वाली एक अलग mail id है payment से related जो भी means आपका आपके portal पर भी आपको दिखेगा payment से related जो भी links है वो refund है यह जो भी ह वहाँ पर आपको mail id सेंट करनी है तो आप क्या करें एक जगा ना सेंट करके अगर आप UG है तो आप दो तीम जो भी mail id है आपकी आप सब जगा सेंट कर दें कहीं ना कहीं तो कुछ हो जाएगा और PG वालों के लिए अलग mail id है तो वो अपनी वहाँ पर mail सेंट कर दें साथ में request means लिख दें कि आपने इस इस date को अपना admission cancel कराया था उसके कोई screenshots है तो आप उनको paste कर दें वहाँ पर साथ में तो I hope कि ऐसा करने के बाद आपकी जो refund का procedure है वो start हो जाएगा और अगर फिर भी नहीं होता तो it would be better कि आप nodal officers जो है उनको call करें उनको remind कराये या उनसे confirm करें कि आपकी payment का refund होगी because everybody has paid hard earned money और उसके बाद अगर आपने कहीं और admission लिया तो obviously आपने और जगा भी पे किया होगा तो I think it would be better and I wish कि जिस जिस का भी refund अभी आना बासी है वो सबको मिल जाए because that will be very good for you and your parents also so thank you for watching everybody if you are watching kingdom of learning for the first time you can subscribe to it and give the video a thumbs up if it provided some useful information to you and share this video with others also so that they may also get some